नमस्ते, आज की वीडियो में हम कटोरी ड्राफ्ट को डबल कटोरी में कैसे कन्वर्ट करते हैं वो आज मैं आपको बताऊंगी। तो सबसे पहले ये जो कटोरी है जिसका वो जो राउंड है वो हमें नाप लेना है। तो इस तरीके से हमें उसे नापना है। तो वो आ रहा है आठ इंच इतना। यहाँ पे हम क्या करेंगे, आठ इंच को तीन से डिवाइड करना है, जो वो आएगा टू पॉइंट सिक्स इंच। तो ये एक कटोरी का राउंड है, यहाँ पे हमें उसको मार्क करना है इस तरीके से। ऊपर से देखिए टू पॉइंट सिक्स इंच, अब यहाँ से भी हम टू पॉइंट सिक्स इंच, अब नीचे के साइड से देखिए two point six inch same आ रहा है इस तरीके से। अब देखिए हुक वाला पार्ट है, वहाँ पे हमें टू पॉइंट सिक्स इंच में एक इंच कम करना है, तो जितना आएगा वो हमें हुक पट्टी के यहाँ मार्क करना है। यहाँ हमारा यहाँ पे वन पॉइंट सिक्स इंच इतना मेजर आ रहा है। अब जितना हुक साइड से लिया है वन पॉइंट सिक्स इंच, उतना ही सेंटर की साइड से भी वन पॉइंट सिक्स इंच पर हमें मार्क करना है। तो देखिए यहाँ पे हमारे ये तीनों मार्क लग चुके हैं। अब उसे राउंड शेप देना है इस तरीके से। अब हम उसे कट करेंगे। तो ये हमारी डबल कटोरी का पैटर्न यहाँ पे लग चुका है, पर कटोरी अभी तक कंप्लीट नहीं हुई है। तो अब हम उसे दूसरे पेपर पर बनाएंगे। सबसे पहले ये जो दो पार्ट है उसके नीचे वाला जो पार्ट है उसे हमें पेपर पर पिन से अटैच करके एज इट इज़ ड्रॉ करना है। अब ऊपर की साइड में दोनों साइड में हमें एक इंच इतना एक्स्ट्रा मार्जिन देना है, क्योंकि ये स्टिच में दोनों साइड से जाने वाला मार्जिन है। यहाँ पे जो बस्ट पॉइंट है उसे मैंने मार्क किया है और एक लाइन बना दी है। अब दूसरे पार्ट को हमें इस पेपर पर इस तरीके से दोनों कॉर्नर्स मिलाते हुए सेट करना है। तो देखिए अब ऊपर की पेपर को पिन लगाकर एज इट इज़ ड्रॉ करना है इस तरह से। अब जो एक इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लिया था हमने उसे हम हाफ इंच में इस तरह से मार्क करके राउंड शेप देना है। अब यहाँ से देखिए एक लाइन ड्रॉ करेंगे इस तरह से। कटोरी की दूसरी साइड में नीचे की तरफ से हमें एक इंच पर मार्क करना है और हुक पट्टी की साइड से भी हमें एक इंच पर मार्क करके यहाँ से एक एक सेंटीमीटर ऊपर की तरफ मार्क करें। आप यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव इंच में एक सूत एक्स्ट्रा ऐसे भी मार्क कर सकते हैं। अब ऊपर की तरफ एक सेंटीमीटर पर मार्क करें इस तरह। अब एक लाइन ड्रॉ करनी है।
कटोरी की जो दूसरी साइड है वहाँ पे हमें एक सेंटीमीटर पर मार्क करना है और इस तरह हल्के हाथों से हमें कटोरी ड्रॉ करनी है। तो देखिए अब यहाँ पे डार्ट का पॉइंट है, यहाँ नीचे की तरफ हमें एक इंच बढ़ाना है इस तरह और एक लाइन ड्रॉ करना है। अब क्रॉस लाइन दोनों तरफ से हमें इस तरह ड्रॉ कर लेनी है। डार्ट के लिए दोनों तरफ से हमें सवा एक इंच पर मार्क करना है। यहाँ का डार्ट हमें सवा दो इंच पर मार्क करना है। अब यहाँ से हमें कटोरी को गोलाई देते हुए पेपर की कटिंग करनी है। इस तरह से हमें दोनों पार्ट को कट कर लेना है। तो देखिए इस तरह से हम पेपर को कट करेंगे। ऊपर की तरफ से हमें क्रॉस टेप रखकर सवा दो इंच पर मार्क करना है और लाइन ड्रॉ करनी है।
तो देखिए यहाँ से भी हम हम पेपर को कट करेंगे। इस तरह से हमारा ये डबल कटोरी का पैटर्न कंप्लीट होता है। आपको अगर ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।